इस अध्याय में हम आपको बता रहे हैं वेबसाइट के पेज में वीडियो एवं अन्य ग्राफिक्स डालना। इससे पहले वाली वीडियो में हमने वेबसाइट की थीम बदलना सीखा था। इस वीडियो में हम वेबसाइट के पेज के कुछ अन्य फीचर्स के बारे में आपको बता रहे हैं। इसके लिए हमने sites.google.com पर जाकर अपने जीमेल के यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन कर लिया है। यहाँ हम अपनी वेबसाइट के नाम पर क्लिक करेंगे। ये हमारी वेबसाइट ओपन हो गई है। अब यहाँ से हम उस पेज पर क्लिक करेंगे जिसे हम एडिट करना चाहते हैं। मान लीजिए हम एम एस वर्ड 2007 पेज को एडिट करना चाहते हैं, तो अब हम इस पर क्लिक करेंगे। अब एडिट पेज ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम इस पेज के लिए हेडिंग डाल रहे हैं। हेडिंग हमने यहाँ पर टाइप कर ली है। अब हम इसकी फॉर्मेटिंग कर लेते हैं। ये हेडिंग हमने यहाँ पर दे दी है। अब यदि हम इस पेज पे कोई वीडियो डालना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ ऊपर दिख रहे इंसर्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ये एक मेनू ओपन हो गया है। इसमें कई सारे ऑप्शंस हैं। इनकी सहायता से इनमें से जो ऑप्शन आप चाहें वो इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे इमेज, लिंक, रिसेंट पोस्ट्स इत्यादि। चूँकि हम अपने पेज में यूट्यूब की कोई वीडियो इंसर्ट करना चाह रहे हैं, इसलिए हम यूट्यूब चुनेंगे। यूट्यूब पर क्लिक करते ही ये एक बॉक्स ओपन हुआ है। अब यहाँ पर यूट्यूब से जो वीडियो हम यहाँ पर इंसर्ट करना चाहते हैं उसका यूआरएल हमको पेस्ट करना है। वीडियो का यूआरएल लेने के लिए हम यूट्यूब पर चलते हैं। यूट्यूब पर जो भी वीडियो आपको चाहिए सर्च बार में उसका नाम डालकर उसे सर्च कर लीजिए। हमको जो वीडियो चाहिए था वो हमने सर्च कर लिया है। ये वाला वो वीडियो है जो हमको इंसर्ट करना है। तो इस पर माउस रख करके राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से अब कॉपी लिंक एड्रेस पर क्लिक करेंगे। ये एड्रेस लिंक हमने कॉपी कर लिया है। अब हम अपनी वेबसाइट पर जाएंगे। यहाँ पर राइट क्लिक करके पेस्ट पर क्लिक किया तो ये देखिए वो यूआरएल यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर डिस्प्ले के नीचे वीडियो साइज़ का ऑप्शन है, जिसकी मदद से वीडियो डिस्प्ले की साइज़ कम या ज़्यादा की जा सकती है। इसमें से जो साइज़ आप चाहते हैं वो चुन सकते हैं। इंक्लूड टाइटल ऑप्शन से हम पेज में डिस्प्ले हो रहे वीडियो का नाम बदल सकते हैं।
ये देखिए यहाँ पर ये वीडियो आ गया है और इसके नीचे कुछ और ऑप्शंस हैं। इसमें पहला ये जो स्क्रू नज़र आ रहा है, ये प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन है, मतलब ये वापस हम उसी विंडो पर आ गए हैं जिसमें वीडियो साइज़ और ये सारी चीज़ें हैं, आप चाहें तो इनको बदल सकते हैं। ऑप्शंस चले जाएं तो वीडियो पर क्लिक कर दें, वो वापस आ जाएंगे। अब ये जो है ये अलाइनमेंट है। लेफ़्ट अलाइनमेंट के लिए यहाँ पर क्लिक करें, ये ऑलरेडी यहाँ पर ये लेफ़्ट अलाइनमेंट है। सेंटर में करने के लिए यहाँ क्लिक कर दें तो ये देखिए वीडियो सेंटर में आ गया है। और अगर आपको राइट करना है तो यहाँ पर क्लिक करके इसको राइट कर सकते हैं। इसके बाद ऑप्शन है रैप ऑन। इस ऑप्शन पर क्लिक करने से आपके पेज पर अगर कोई टेक्स्ट है तो वो टेक्स्ट इस वीडियो के आसपास आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये बीच में वीडियो है और ये आसपास टेक्स्ट आ जाएगा। और अगर आप रैप ऑफ चुनते हैं तो जो भी इस पेज पर टेक्स्ट होगा वो वीडियो के ऊपर और नीचे की तरफ होगा। यानी जो आपका वीडियो है उसके ऊपर टेक्स्ट आ जाएगा, उसके नीचे आ जाएगा, उसके आसपास कोई टेक्स्ट नहीं रहेगा। और अगर आप इस वीडियो को हटाना चाहते हो तो उसके लिए लास्ट में ये ऑप्शन मिलता है रिमूव का। हम इस वीडियो को रखना चाहते हैं इसलिए सेव पर क्लिक कर देंगे। सेव पर क्लिक करते ही ये देखिए ये वीडियो इस तरह से नज़र आएगा। अभी हमने आपको इंसर्ट ऑप्शन का उपयोग करके बताया। इसी तरह आप वेबसाइट में कई सारे फीचर्स का उपयोग कर सकते हैं। चलिए अब हम आपको कुछ ग्राफिक्स इंसर्ट करके बता देते हैं। मान लीजिए हमें इस पेज को दो भागों में बांटना है, मतलब इस पेज में हमें दो कॉलम्स चाहिए, तो हम दोबारा से एडिट पेज वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। अब यहाँ ऊपर लेआउट ऑप्शन पर क्लिक करें। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कई सारे ऑप्शंस हैं। वन कॉलम बाय डिफ़ॉल्ट चुना हुआ है। यहाँ से आप टू कॉलम, थ्री कॉलम्स चुन सकते हैं। ये तीनों सिंपल स्टाइल है। इसी को थोड़ा सा और अलग तरह से अगर आप चाहते हैं तो ये यहाँ पर आपको one column, two column, three columns वापस से मिलते हैं, पर इसमें आप देख सकते हैं जैसे ऊपर टेक्स्ट है, नीचे टेक्स्ट है और बीच में दो कॉलम्स आ गए हैं। इसी तरह से थ्री कॉलम में ऊपर और नीचे जो है वो टेक्स्ट है और बीच में तीन कॉलम्स बने हैं। इसी तरह से left side bar, right side bar, left and right side bars, ये सारी अलग-अलग स्टाइल्स हैं। आप यहाँ से अपनी वेबसाइट के पेज के लिए पसंदीदा लेआउट चुन सकते हैं। हम यहाँ पर टू कॉलम चुन रहे हैं। अभी देखिए इस पेज पे ये दो कॉलम्स बन गए हैं। पहले कॉलम में ये हमारा वीडियो है। अब दूसरे कॉलम में हम इमेज इंसर्ट करके देख लेते हैं। इंसर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके जो मेनू ओपन हुआ है इसमें से इमेज को सिलेक्ट कीजिए। अब यहाँ पर आपको जिस भी लोकेशन से इमेज अपलोड करनी है, वो आप चुन सकते हैं। जैसे आपके कंप्यूटर में अगर अपलोडेड है इमेजेस वहाँ से लेना है तो अपलोड इमेजेस पर आप क्लिक करें। और अगर आप इंटरनेट से कोई इमेज लेना चाहते हैं तो यहाँ वेब एड्रेस पर क्लिक करके और फिर जो यूआरएल है वो वहाँ पेस्ट करके और वहाँ से इमेज अपलोड कर सकते हैं। हम अपलोडेड इमेज ले रहे हैं, इसलिए अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से जिस भी लोकेशन पर वो इमेज हो वहाँ आप जाकर के उस इमेज को अपलोड कर सकते हैं। ये ई ड्राइव में एम एस वर्ड 2007 ये वाली इमेज है जो हमको चाहिए। इसको सेलेक्ट करके ओपन पर क्लिक कर दें। ये अपलोडिंग स्टार्ट हो गया है। ये हमारी इमेज है जो अपलोड हो गई है। अब ओके पर क्लिक करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो इमेज आ गई है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ और ऑप्शंस हैं। इसमें से ये तो लेफ़्ट अलाइनमेंट के लिए है, ये सेंटर अलाइनमेंट के लिए, और अगर आपको राइट अलाइनमेंट चाहिए तो यहाँ पर क्लिक करें। अब ये जो इमेज है, अगर उसका साइज़ आपको छोटा करना है तो आप इस पर क्लिक करें, मीडियम साइज़ के लिए एम पर क्लिक करें, और अगर आपको साइज़ बढ़ाना है तो एल पर क्लिक करें। या जैसे एल पर हमने क्लिक किया तो ये हमारी इमेज का साइज़ बढ़ गया है। और अगर आपको 100% साइज़ चाहिए तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, तो ये जो इमेज है वो इस कॉलम में आ जाएगी। ये देखिए पूरे कॉलम में ये इमेज आ गई है। ओरिजिनल साइज़ चाहिए तो वापस आप यहाँ पर क्लिक कर दें। रैप ऑन वाला ऑप्शन यहाँ भी मिलता है। अगर आप चाहते हैं कि इस इमेज के आसपास टेक्स्ट आ जाए तो आप रैप ऑन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। और अगर आप चाहते हैं कि ये जो इमेज है इसके ऊपर और नीचे टेक्स्ट हो तो आप रैप ऑफ पर क्लिक कर सकते हैं। और अगर ये इमेज आपको यहाँ से हटानी है तो रिमूव पर क्लिक कर दें। ये इमेज हमने एक इंसर्ट कर ली। अब हम इसके नीचे एक कैलेंडर इंसर्ट करके देखते हैं। उसके लिए वापस इंसर्ट ऑप्शन पर क्लिक करें और ओपन हुए मेनू में से कैलेंडर सिलेक्ट करें। अब यहाँ पर या तो इसे सिलेक्ट कर लें, और अगर आप इंटरनेट से कोई कैलेंडर लेना चाहते हैं तो यहाँ पर उसका वेब एड्रेस पेस्ट कर दें और उसके बाद यहाँ सेलेक्ट पर क्लिक करें। यह हमने इसको सेलेक्ट किया और अब यहाँ सेलेक्ट पर क्लिक करें। यह अब गूगल कैलेंडर इंसर्ट करने के लिए ये एक बॉक्स आ गया है। इसमें हाइट कितनी रहेगी, विड्थ कितनी रहेगी, ये सब आप चेंज कर सकते हैं। और आप इसको मंथ वाइज देखना चाहते हैं या वीक वाइज, वो आप यहाँ से चुन सकते हैं। हमने इसको मंथ रखा है। अब यहाँ से आप टाइम जोन चुन लें। हमको इंडिया का टाइम जोन चुनना है।
ये यहाँ पर ये इंडिया टाइम आ गया है, इसको सेलेक्ट कर लें। अगर आपको इसका कोई टाइटल देना हो तो वो टाइटल यहाँ पर डाल दें। ये टाइटल हमने डाल दिया, अब सेव पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर ये कैलेंडर आ गया है। अब यहाँ पर भी ये सारे ऑप्शंस हैं अलाइनमेंट के लिए, टेक्स्ट रैप करने के लिए, वो वैसे ही हैं जैसे हमने ऊपर वाली इमेज के लिए देखे थे। अब जैसे ही हम सेव करेंगे कैलेंडर यहाँ दिखने लग जाएगा। सेव पर हमने क्लिक किया, ये देखिए ये पूरा कैलेंडर जो है वो यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो इस तरह से आप वेबसाइट के पेजेस में वीडियोस या अन्य ग्राफिक्स डाल सकते हैं। इस अध्याय में आपने सीखा वेबसाइट के पेज में वीडियो एवं अन्य ग्राफिक्स डालना।
Gyanyagya की इस अनोखी कक्षा।